हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे मूंग दाल की बर्फ़ी और सूजी की मिठाइयाँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और फ़ायदेमंद भी। यह बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से घर में बनकर तैयार हो जाता है। यह मार्केट में मिठाई महँगे दामों में मिलता है, लेकिन घर पर आप बहुत ही कम बजट में ढेरों सारी मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं। इन मिठाइयों को बनाना बहुत ही आसान है। आप Diwali, भैया दूज या किसी भी त्यौहार पे या जब भी आपको खाने का मन करे तो आप फटाफट घर में रखी चीज़ों से बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मूंग दाल की बर्फ़ी बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी मूंग। इसको पहले से धुलकर कढ़ाई में डालकर हल्का सा रोस्ट कर ली हूँ, जिसे कि पीसने में आसानी रहे। इसको अब ग्राइंडर जार में डालकर महीन पाउडर तैयार कर लेंगे। यह वज़न में 250 ग्राम है। इसको थोड़ा पेशेंस से पीसना है, क्योंकि यह जल्दी महीन नहीं होता है। हमें चाहिए महीन पाउडर। तो इसको एक छन्नी की सहायता से छान लेते हैं, जिससे कि मोटा दाना अलग हो जाएगा और यह दाना हम दाल बनाने में यूज कर लेंगे। अब यह फाइन पाउडर बनकर तैयार है। पैन गरम हो गया है। दो बड़े चम्मच घी डाल देते हैं। यह वज़न में 40 ग्राम है। आप घी कम या अधिक ले सकते हैं। घी मेल्ट हो गया है। इसे हम मूंग दाल के पाउडर को डाल देंगे और चलाते हुए भूनेंगे। बर्फ़ी बनाने में कम घी का यूज होता है, लेकिन मूंग दाल का हलवा बनाने में अधिक घी का यूज होता है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है, जिससे कि ये अच्छे से भून जाए और इसमें कच्चापन न रहे। स्पैचुला से लगातार चलाते रहेंगे, जिससे कि यह जलने न पाए। इसे हम 10 से 12 मिनट तक भून लेंगे। अब यह लगभग भून गया है। कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और कलर भी चेंज हो गया है। गैस को बंद कर देते हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बनाएँगे एक तार वाली चाशनी। चाशनी बनाने के लिए एक कटोरी से थोड़ा सा कम चीनी, वज़न में 150 ग्राम है, और हाफ कटोरी पानी। चीनी पानी के अंदर घुल जाए, जिसे चलाते रहेंगे। अब इसमें उबाल आ गया है। इसको चलाते हुए पकाएंगे। लगभग यह तैयार हो गया है। इसे चेक करते हैं। इसको चेक करने के लिए अंगुली में थोड़ी सी चाशनी लगाकर देखिए।
तार बन रहा है। इसे एक मिनट और पका लेते हैं। चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। अब भुनी हुई पाउडर को डालकर अच्छे से चलाते रहेंगे, जिससे कि इसमें गुठलियाँ ना पड़ने पाए। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है। इसको तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि यह पूरा पानी एब्जॉर्ब न कर ले, यानी कि पूरा पानी पी ले। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए कुक करेंगे जब तक कि एकदम जमने वाली फॉर्म में ना आ जाए। देखिए नीचे से कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। इसमें डालेंगे पाँच छोटी इलायची को छीलकर उसका दरदरा पाउडर बनाकर लिए हैं। आप बिना इलायची डाले भी बना सकते हैं। अब मिक्सचर तैयार है, फ्लेम बंद कर देते हैं। मैं डाल रही हूँ ऑरेंज फूड कलर, यह ऑप्शनल है। इसको भी मिला लेते हैं और अच्छे से चला लेंगे। हल्का सा ठंडा करके किसी भी कंटेनर में निकाल लेंगे। मैं यहाँ एक टिफ़िन ली हूँ, इसमें थोड़ा सा घी डालकर अब इसमें सारे मिक्सचर को डालकर फैला देते हैं। यह बिल्कुल बराबर हो गया है। इस पर हम ड्राई फ्रूट से गार्निश कर रहे हैं। बारीक पिस्ता और बादाम काट कर ली हूँ। आप अपने मनपसंद अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। इसे हम रूम टेम्परेचर पर दो घंटे के लिए रख देते हैं। दो घंटा हो गया है, अभी बिल्कुल सेट हो गया है। इसे हम पीसेज में काट लेते हैं। आप चाहे तो बड़ा या छोटा अपने अनुसार काट लें। देखिए कितना सुंदर मूंग दाल का बर्फ़ी बनकर तैयार है। यह जितना देखने में सुंदर है, उससे कहीं अधिक खाने में टेस्टी भी। यह बाज़ार से भी अच्छा और हाइजेनिक है। आप इसे ज़रूर बनाएँ, खाएँ और इंजॉय करें। देखिए इसका, इसको हम तोड़ के दिखाते हैं, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो चलिए अब हम दूसरी मिठाई बनाएँगे, सूजी का पेड़ा। यह खाने में बहुत टेस्टी और बिल्कुल सॉफ्ट है, मुँह में जाते बिल्कुल घुल जाता है। यह बहुत कम इंग्रेडिएंट्स से बनकर तैयार हो जाएगा और बनाना तो बहुत इजी है। एक कटोरी सूजी से ढेर सारी मिठाई बनकर तैयार होगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
पैन गरम हो गया है। डेढ़ बड़े चम्मच घी डाल देते हैं, जो वज़न में थर्टी ग्राम है। घी मेल्ट हो गया है, इसमें डाल देते हैं एक कटोरी बारीक सूजी। वज़न में टू हंड्रेड ग्राम है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो उसे मिक्सर में पीस लें। इसको हम चलाते हुए करीब करीब नौ से दस मिनट तक भूनेंगे। यहाँ मैं फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। लो मीडियम पर सूजी अच्छे से भून जाएगी और कलर भी उतना चेंज नहीं होगा। लगभग सूजी भुन गई है क्योंकि इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। अब डालेंगे दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। वज़न में थर्टी ग्राम है। इसको अच्छे से चला लेंगे। मिल्क पाउडर डालने से मावा वाली टेक्सचर आएगी, जिससे हमारे पेड़े सॉफ्ट बनेंगे। इसको भी मिला लेंगे। इसमें डालेंगे हाफ़ कटोरी चीनी। वज़न में वन हंड्रेड फिफ्टी ग्राम है। इसमें डालेंगे दो कप फुल क्रीम दूध। वज़न में 500 मिलीलीटर है। इसको डालकर अच्छे से चलाएँगे। दूध एक ही बार नहीं डालेंगे, रुक रुक कर डालेंगे। फ्लेम को मीडियम रखा है। लगातार चलाते हुए कुक करेंगे, जिससे कि गुठलियाँ ना पड़ने पाए और दूध को पूरी तरह एब्जॉर्ब कर ले। अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। यह जमने वाली फॉर्म में आ रहा है। इसमें डालना है पाँच छोटी इलायची के पाउडर। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप न डालें। स्पैचुला से मिला लेंगे, थोड़ी देर और पकाएँगे। अब यह ड्राई हो गया है, गैस को बंद कर देते हैं। अब यह मिक्सचर तैयार है, इसको ढक्कन लगाकर ठंडा होने देते हैं, जिससे कि यह सॉफ्ट बना रहे। अब यह हल्का ठंडा हो गया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच घी और इसको मिक्स कर लेंगे और फिर ढक देंगे। यहाँ मैं ली हूँ कुछ ड्राई फ्रूट बारीक काट कर फिलिंग बनाने के लिए। इसमें डाल देते हैं एक चम्मच दूध की मलाई और एक चम्मच मिक्सचर में से इसे मिला लेंगे। इसको हम दो भाग में बांट लेंगे। एक भाग सादा रखेंगे और एक भाग में ग्रीन फ़ूड कलर डाल देते हैं।
यहाँ डो को थोड़ा सा हम मसल लेंगे और इसको सॉफ्ट कर लेंगे। यहाँ हम एक ही डो से दो तरह की मिठाई बनाएँगे। हाफ़ चम्मच घी और मिलाकर इसे सॉफ्ट कर लेंगे। फिलिंग से छोटा छोटा बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। इसी तरह से सारे बॉल बनकर रेडी है। पहली बार हाथ पर बिल्कुल थोड़ा सा घी लगा लीजिए और अब थोड़ा सा मिक्सचर उठाइए। गोल शेप देते हुए हथेलियों से चपटा करके इसमें फिलिंग डालकर अपनी पसंद अनुसार शेप दीजिए। बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्सर बाइंड हो रहे हैं, बिल्कुल क्रैक नहीं पड़ रहे हैं। इसे हम डेसिकेटेड सूखे नारियल में लपेट देंगे, जिसे कि यह सुंदर दिखे। ये पेड़ा बन गया है। इसी तरह से सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। सूजी के पेड़े बनकर तैयार हैं। कितने अच्छे बने हैं और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसको बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप भी बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए। अब हम तीसरी मिठाई बनाते हैं जो डो हम अलग रख लिए थे। इसमें हम ग्रीन एप्पल की शेप देंगे। यह देखने में बिल्कुल ग्रीन एप्पल की तरह दिख रहा है और टेस्ट में तो पूछना नहीं है, महँगी मिठाइयों का टक्कर देता है। अब इसे बनाते हैं। जो हम मिक्सर रख लिए थे उसमें डालेंगे हाफ चम्मच घी। डालकर थोड़ी देर मसल कर सॉफ्ट कर देते हैं। इसमें डालेंगे ग्रीन फूड कलर, बिल्कुल ग्रीन एप्पल के कलर में। इसको बिल्कुल सॉफ्ट बना लेंगे। और जो हम फिलिंग सादा रखे थे उसे छोटा-छोटा बाल बना लेंगे।
अब हम थोड़ा सा घी लगाकर मिक्सर में से थोड़ा सा तोड़कर उठाएँगे। अपनी पसंद से आप बड़ा या छोटा तैयार करें। बहुत बढ़िया बॉल बन रहे हैं। इसे हम हथेलियों से चपटा करके फिलिंग भर लेंगे। चारों ओर से दबाते हुए बॉल की आकार में कर लेंगे। अंगुली से बीच में हल्का सा गहरा करेंगे और उसमें साफ लकड़ी का टहनी जैसा लगा देंगे, जिससे कि यह बिल्कुल ग्रीन एप्पल जैसा दिखे। देखिए कितना सुंदर मिठाई बनकर तैयार है। थोड़ा भी क्रैक नहीं आ रहा है। इसी तरह से सारे मिठाई बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए बहुत ही कम बजट में खूब सारा मिठाई बनकर तैयार है। मार्केट से भी बढ़िया और रीजनेबल रेट में। तीनों मिठाइयों का स्वाद एक से बढ़कर एक है और हाइजेनिक भी। सारी मिठाई घर में रखी हुई बहुत ही कम सामान से बनकर तैयार हुए हैं। सारे सामान हर किचन में रहता है। तो आप भी बनाइए, खाइए और खूब इंजॉय कीजिए। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताएँ आगे क्या बनाना है।